आप सबी को मेरा अपनाम हर्बल रेमिडिय जे नैचर चेजर में आपका स्वागत है आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे मित्रो एक सुन्दर फूल और सुन्दर फूल के साथ उतने ही माहान औस दिय गुण वाले प्लांट के चर्चा करेंगे गुलबास के नाम से आप आप लोग जानते हैं मीरा बिलिस जलापा निक्टर जिनेशी फैमिली का यह प्लांट है सुन्दर फूल आप इसके देख पा रहे होंगे पूरा प्लांट उस दिय गुणों के लिए उपयोग में हम लोग लाते हैं साथियो किस प्रकार से आप इसको उपयोग में ला सकते हैं आप इसके संदर फूल काई इंफीजन बना कर सेवन कर सकते हैं और इस इंफीजन से और दिन में इसको पीने के बाद आप देखेंगे के धिर दीर आपके स्रीर के वाले होते हैं कई बार जब पित लंबे समय से बढ़ा हुआ होता है तो पित के कारण गले में सूजन हो जाती है जिसको गलगंड की समस्षा कहते हैं और गलगंड की अगर समस्षा हो गई हो तो इन पत्र की पुल्टिस बांद देनी चाहिए और पुल्टिस बांदने से आप बीज का पेस्ट बनाकर जॉइंट पेंट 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 लगाते हैं इंफ्लामेशन हो कहीं सूजन हो जॉइंट का पेंट हो आर्थाइटिस की समस्या हो तो आप देखेंगे कि उनको दूर करने का कारे करता है इसके बीज बहुत अच्छा कारे करते हुए हर प्रकार की को दूर करने का कारे करते हैं इसके नीचे पाए जाने वाली जड़ विसेश उपयोगी होती है आप उस जड़ को निकाल लीजिए और उस जड़ का आप सुखा कर पाउडर बना लीजिए उसके अंदर बराबर मात्रा में आप बादाम पिस्ता चिरोंजी डाल कर पाउडर ब पूरा करते हुए बल को बढ़ाने वाला वीरिये को बढ़ाने वाला ताकत को बढ़ाने वाला नेचुरल सप्लिमेंट का कारे करता है और मुटापा भी नहीं आता है नेचुरल सप्लिमेंट इतना महान है कि लाइफ की लॉंगिविटी को बढ़ाने वाला भी होता है और उसी जड़ को अगर आप इसकी जड़ निकालते हैं और उसको पीश लेते हैं और उसको पीशने के बाद शरीर के किसी भी धियंग पर लगाएंगे तो बालों को रिमूव कर देता है नेचुरलि जब बाल रिमूव हो जाते हैं तो फिर दुबार नहीं आते हैं कई बार unwanted hairs जो होते हैं, उनको हम बार-बार remove करते हैं, वो फिर से आ जाते हैं, अगर ऐसी भी समस्चा है, तो उसको दूर करने के कारे करता है, permanent बालों को आने नहीं देता है, इसको जड़ को आप पीस लीजिए, पीस कर जहां भी आप लगाएंगे, वहां से बाल remove हो जाएं और बार बार आने वाले जो बालों की समस्चा है, वो भी दूर हो जाती है, इसके अंदर काफी मात्रा में aphrodasic properties भी होती है, इसकी वाजिकरन के लिए उपयोग में किया जाता है, इसकी जड़ को सुखा कर, उसमें मिश्री मिलाकर दूद के साथ सेवन कीजे, वो भी activities इसकी होती है, पेट के अंदर कीडे हों, उनको भी दूर करता है, अलसर को हील करने का कारे करता है, सरी की प्रिकरती को बैलेंस करने का कारे करता है, मेटाबोलिक डिसोर्डर को दूर करने का कारे करता है, मित्रो लिवर और किडिनी डिटोक्सिफिकेशन का का कारे करता है निक्टाजिनेशी फैमिली का ये प्लांट है फ्री रेडिकल स्क्वेंजिंग एक्टिविटीज इसके अंदर होती है रियक्टिव ऑक्सिजन रियक्टिव नाइट्रोजन स्पीसीज को न्यूटलाइज करने का भी ये कारे करता है सुन्दर लिव्ज आप इसके देख रहे ह इसको ठीक करता है नियूरो प्रोटक्टिव इफेक्ट इसका होता है नेच्रूल रेमीडियेटर है शरीर को बल देने का भी कारे करता है गमलों में आसानी से हो जाता है इसके राइपनिंग अवस्था में जाने के बाद यहां काले कलर के काली मिट से थोड़ा बड़ा वास्ते के लिए असको लगाइए इसके फूलों कीजिए क इन बीज का ओपयों कीजिए इसकी रूट का अपयों कीजिए इसकी अभी पिरकार से गौनकारी है जानकारी को सांज्ञ्र कीज़िए चैनल को सबस्कारिब कर लें कल सुबह 6-6 बजे फिर मिलेंगे एक नई प्ल झाल झाल